Hello viewers, Bhanvi YouTube channel पे आपका स्वागत है। मैं आपका होस्ट निखिल कुमार। यहाँ पर आपको bank Nifty, Nifty, mid cap Nifty और फिन निफ्टी बिल्कुल आसान शब्दों में एनालिसिस करके मेरे द्वारा दिया जाता है। दोस्तों, अगर आप चैनल पर नए हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन जरूर प्रेस करें। आज एनालाइज करेंगे Nifty, bank Nifty five minute time frame में और प्रिडिक्ट करेंगे, एनालाइज करेंगे कल का मार्केट कैसा रहेगा, मार्केट के इंपॉर्टेंस लेवल क्या होंगे, कहाँ से सपोर्ट ले सकता है मार्केट और कहाँ से जो है वो रेजिस्टेंस फेस कर सकता है मार्केट। उससे पहले देखेंगे कि थर्सडे का मार्केट कैसा रहा, क्या मार्केट जो है इंपॉर्टेंस लेवल से जो मेरे द्वारा लेवल से दिए गए हैं वहाँ से वो बाउंस किया सपोर्ट लेवल से, और जो बाइंग जोन मेरे तरफ से और सेलिंग जोन क्रिएट करके मैं आप लोगों को प्रोवाइड करता हूँ, आप लोगों को वीडियो में इन्फॉर्म करता हूँ क्या वो लेवल्स वर्क कर रहे हैं। ट्रेंड लाइन आइडेंटिफाई करेंगे कि कहीं पे ट्रेंड लाइन बन रहा था, और वीडियो में जैसा कि हम लोग चार्ट पैटर्न्स फाइंड करते हैं कि कहीं से कोई चार्ट पैटर्न्स बन रहा था, चार्ट पैटर्न बन आइडेंटिफाई करने से ये फ़ायदा होता है हमें कि क्या वो प्रॉपर वर्क भी कर रहा है, और जो बिगनर्स हैं उनके लिए बहुत प्रॉफिटेबल हो जाता है। चार्ट पैटर्न्स क्या होते हैं, कौन से पैटर्न कब कैसे वर्क करता है, ये सारी चीज़ें उसमें सीखने को मिलता है। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। वीडियो को लास्ट तक देखिएगा, इससे आपको सारी चीज़ें ए टू जेड जो चीज़ें मैं बताता हूँ वीडियो में वो सारी चीज़ें आपको क्लियर समझ में आएंगी। तो देखो, अगर वीडियो कहीं भी स्किप करोगे आप तो क्या होगा कि कोई लेवल ऐसा होगा वो मिस कर जाओगे आप, और मिस करने के बाद क्या होगा कि कहीं ना कहीं आपको उसमें ट्रेडिंग में नुकसान होगा। ठीक है, तो मैंने बैंक निफ्टी का जो है फाइव मिनट का चार्ट ये लगा दिया है। तो प्रॉपर हम लोग पहले एनालाइज करेंगे कि जो थर्सडे का मार्केट था उस दिन मार्केट ने कैसा रिएक्ट किया। ठीक है, तो मार्केट थर्सडे को जो है थोड़ा सा मैं इसको जूम कर लेता हूँ ताकि और क्लियर समझ में आएगा आप लोगों को। जूम करके ये है ना, इस तरह से मैंने जूम कर लिया इसको। और देखेंगे मार्केट ने 25 जनवरी को कैसा रिएक्ट किया। ऑलमोस्ट अगर मैं बात करूँ तो यहाँ से जो है 25 ये है ना, फ्लैट ओपनिंग था 25 को। फ्लैट ओपनिंग के बाद एक लेवल था, मैंने जो लेवल दिया था आपको 45,100 का लेवल दिया था फ्लैट ओपनिंग में। यहाँ पे मार्केट जो है ओपन होने के बाद जो है थोड़ा सा यहीं पे टाइम स्पेंड करने के बाद जो लेवल है forty four thousand eight hundred seventy four का ब्रेकडाउन मिला हमें। जैसा कि यहाँ पे भी आप देख सकते हो, यहाँ से रेजिस्टेंस था, ये रेजिस्टेंस था मार्केट का, तो इसे ब्रेक करके ऊपर गया और सेम जो लेवल 45,100 से जो है वो रजिस्ट किया मार्केट है ना। तो ये एक इंपॉर्टेंट लेवल एज ए वर्क कर रहा है आपका, एक एज इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस वर्क कर रहा है ये, तो इसे हम इंपॉर्टेंस रेजिस्टेंस मान के चलेंगे कल के लिए, है ना। और यहाँ पे आप देखो अगर मार्केट में क्या हुआ कि यहाँ पे मार्केट जो है यहाँ पे एक फॉल दिया, एक अच्छा खासा मार्केट में फॉल देखने को मिला। उसके बाद टोटल जो है मार्केट साइडवेज चला, साइडवेज रहा, साइडवेज रहा, साइडवेज रहा, है ना। साइडवेज के बाद जो है एक ट्रेंड लाइन भी हम लोग डाल सकते हैं। देखो ट्रेंड लाइन से क्या फायदा होता है, मैंने पहले ही बताया है कि ट्रेंड लाइन से आप ट्रेंड को आइडेंटिफाई कर सकते हैं। अगर हम लोग यहाँ से ट्रेंड लाइन एक डालते हैं इस तरह से, देख लो कितना प्रॉपर ट्रेंड लाइन बन रहा है। ठीक है, तो ये ट्रेंड लाइन से क्या हुआ कि मार्केट का जो ट्रेंड था वो यहाँ से चेंज हो रहा है। तो यहाँ पे आप देखो मार्केट एक बार यहाँ पे रेजिस्टेंस लिया, एक बार ये रेजिस्टेंस लिया, एक बार ये रेजिस्टेंस ले रहा है, एक बार यहाँ रेजिस्टेंस लिया, एक बार यहाँ लिया और ट्रेंड लाइन के यहाँ पे ब्रेक किया ट्रेंड लाइन को। ट्रेंड लाइन को ब्रेक करने के बाद जो है उसके बाद मार्केट ने यहाँ पे देखो एक पैटर्न भी बन रहा है। अगर आप देखोगे एक पैटर्न बन रहा है जिसे बोल सक जो बोलते हैं डबल बॉटम। ये देखो इसका नेकलाइन ब्रेक किया और ब्रेक करने के बाद मार्केट तीन बजे शूट किया है। तो एक अच्छा प्रॉफिट और ऑलमोस्ट अगर बात करूँ तो दो रुपये का प्रीमियम, एक रुपये का प्रीमियम जो है यहाँ पे हंड्रेड हंड्रेड पॉइंट्स जो है वो गेन किए लोगों ने। ये एक अच्छा ट्रेड था। मैं थोड़ा ट्रैवलिंग कर रहा था, इस वजह से मैंने कोई ट्रेड नहीं लिया और नहीं मैं जो है वो कोई वीडियो बना पा रहा था, क्योंकि मैं थोड़ा, एक तो मेरी तबीयत सही नहीं चल रही थी और दूसरी चीज़ की मैं बाहर था। तो यहाँ पे देख लो आप, अगर बात करें एक यहाँ पे आपका डबल बॉटम, ठीक है, एक यहाँ पे डबल बॉटम है आपका, ये डबल बॉटम नेकलाइन ब्रेक हुआ, इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस ब्रेक हुआ, 44,600 का जो था वो ब्रेक करने के बाद मार्केट जो है वो शूट किया। ऑलमोस्ट अगर बात करूँ तो यहाँ पे अगर पॉइंट आप देखोगे तो एक अच्छा खासा पॉइंट आपको यहाँ से आप देखो लगभग 500 पॉइंट का जो है ये रैली यहाँ से मिला। तो इसलिए अगर मॉर्निंग से भी ट्रेड नहीं करते, कोई भी ट्रेड नहीं है, वो अगर wait watch wait and watch करते तभी एक आपको ट्रेड लास्ट में तीन बजे का जो जीरो जीरो कॉल्स जो था, जीरो जीरो कॉल ये आपको यहाँ पे इतना ये कैप्चर करने को मिला। अब मार्केट में जो है बेसिकली हम लोग देखेंगे क्या है, मार्केट जो है फ्लैट ओपन होने के बाद जो है एक बहुत अच्छा डीप मिला मार्केट में। डीप मिलने के बाद थोड़ा मार्केट साइडवेज रहा और एक trend line, proper trend line देख लो आप, प्रॉपर ट्रेंड लाइन के बाद ब्रेकआउट जो है ब्रेकआउट मिला, ब्रेकआउट के बाद रिटेस्ट और एक डब्लू पैटर्न यहाँ पे देखने को मिल रहा है। ये देखो आपको डब्लू पैटर्न, डब्लू पैटर्न के नेकलाइन जो है वो ब्रेक होने के बाद मार्केट जो है शूट किया और सेम 45,100 से रेजिस्टेंस लेकर मार्केट जो है वो क्लोज हुआ। एवरेज क्लोज की क्लोजिंग की बात करूँ तो बैंक निफ्टी की एवरेज क्लोजिंग जो आई है वो आई है चौवालीस हज़ार आठ सौ छियासठ, forty four thousand eight hundred thirty six की एवरेज क्लोजिंग है। ऑलमोस्ट अगर ये बात करूँ यहाँ से जो है वो मार्केट का जो एवरेज क्लोजिंग है वो यहाँ पे इस जोन में कहीं पे है ना, यहाँ पे कहीं पे जो है वो एवरेज क्लोजिंग, इसके नीचे, सॉरी इसके नीचे कहीं पे जो है वो एवरेज क्लोजिंग आई है, ठीक है। तो अब हम लोग क्या डिसाइड करना है कल के लिए कैसा रहेगा मार्केट और कल के लिए कैसे ट्रेड करेंगे, इंपॉर्टेंस लेवल जो है वो क्या रहेंगे कल के लिए। तो सबसे पहले मैं ये इसे इरेज कर लेता हूँ और अब देखते हैं कल के लिए इंपॉर्टेंस क्या रहेगा। तीन सिनेरियो हैं, फर्स्ट है गैप अप, दूसरा है गैप डाउन और तीसरा सिनेरियो जो है वो फ्लैट के सिनेरियो में कैसे ट्रेड करेंगे उस चीज़ को हम लोग देख लेते हैं। मार्केट जो है ऑलमोस्ट यहाँ पे कहीं पे बंद हुआ है, ठीक है। तो सबसे पहले हम लोग लेते हैं फ्लैट के सिनेरियो में कैसे ट्रेड करना है हमें। मार्केट अगर इस जोन में कहीं भी ओपन होता है 44,875 और दूसरा जोन है हमारा 44,750, इस जोन में कहीं भी ओपन होता है हमें ट्रेडिंग अवॉइड करना है, नहीं करेंगे कोई ट्रेडिंग यहाँ पे, ठीक है। क्योंकि ऑलमोस्ट अगर बात करूँ फ्लैट में क्या है कि कोई वैसा पॉइंट्स आप ज़्यादा गेन नहीं कर पाओगे। अच्छा, <clears throat> एक अच्छा ट्रेड तब मिलेगा आपको जब या तो मार्केट इसको ब्रेक करता है, ब्रेक करता है कितना 44,875 का लेवल, तो आपको ऑलमोस्ट ये लेवल देखने को लिए मिलेगा जो है 45,000 के करीब जो है ये फर्स्ट लेवल होगा आपका। फर्स्ट लेवल की बात करूँ, टारगेट वन की बात करूँ मैं तो 45,000 का लेवल फर्स्ट लेवल होगा हमारा। अगर फ्लैट ओपन होकर और अप साइड की तरफ मार्केट मूव करता है, सस्टेन करता है, मार्केट इधर ऊपर जाता है और सस्टेन करता है, तो पहला लेवल फर्स्ट टारगेट होगा हमारा 45,000 जो साइकोलॉजिकल एक रेजिस्टेंस है यहाँ पे, ठीक है। और सेकंड लेवल होगा हमारा वो होगा 45,100 जो इंपॉर्टेंट लेवल है हमारा।
और ये एक रेजिस्टेंस प्ले करेगा कल के मार्केट में, ठीक है। अगर इसे ब्रेक करता है तो 45,100 को ब्रेक करता है तो हमें जो कल तक, कल का जो मार्केट है इस यहाँ तक देखने को मिल सकता है, क्योंकि मार्केट में क्या है थोड़ा पॉजिटिविटी है। दूसरी चीज़ क्या है कि बिहार के इलेक्शन, जो बिहार के जो बिहार में बीजेपी की गवर्नमेंट जो है वो वहाँ पे बनी है, तो एक ये भी जो है एक पॉजिटिव साइन है, है ना। तो ऑलमोस्ट जो है यहाँ तक मार्केट जो है कल हम लोग देख सकते हैं। और ये हमारा सेलिंग जोन है, तो यहाँ पे जब मार्केट आएगा कोई पैटर्न्स बनता है जिससे हमें आइडेंटिफाई होता है कि यहाँ पे जो है सेलर एक्टिवेट हो रहा है, तो हम बिंदास यहाँ से क्या करेंगे पुट बाई करके और अपना जो फर्स्ट लेवल होगा यहाँ तक का जो है प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। ये हमारा जो है वो कल के लिए जो लेवल रहेगा वो मैंने बता दिया। इंपॉर्टेंट लेवल जो हमारा कल प्ले करेगा वो करेगा हमारा प्ले ये करेगा forty five thousand one hundred important level रहेगा अपसाइड के लिए। मैं एक बार रिपीट कर दे रहा हूँ इसको, यहाँ से फ्लैट ओपन फर्स्ट टारगेट जो है हमारा फर्स्ट टारगेट पैंतालीस हज़ार क्या है, दूसरा टारगेट होगा हमारा पैंतालीस हज़ार एक सौ, और इससे मार्केट अगर निकलता है ऊपर तो थर्ड टारगेट हम लोग रखेंगे, ये टारगेट होगा यहाँ पे ऑलमोस्ट ये है forty five thousand three hundred, और यहाँ तक मार्केट जो है वो कल देखने को मिल सकता है। अराउंड अगर मैं बात करूँ तो लगभग पाँच और सात आठ सौ का रैली देखने को मिल सकता है कल के डेट में, ठीक है। मैं ये नहीं कर रहा हूँ एग्जैक्ट कि ऊपर के साइड ही मार्केट निकलेगा और आप लोग जाकर सी बाई कर लेना। As educational purpose as per my analysis और एज पर द न्यूज़ मैं एनालाइज करके ये बता रहा हूँ। मार्केट में क्या है कि हमेशा आपको न्यूट्रल रहना है, न्यूट्रल रहकर ही मार्केट में आप ट्रेड कर सकते हैं। प्राइस एक्शन क्या बनता है उसके हिसाब से आपको ट्रेड लेना है, मगर जो लेवल्स है वो इंपॉर्टेंट लेवल मैं बता दे रहा हूँ कि इंपॉर्टेंट लेवल क्या रहेगा। मार्केट अगर उसके ऊपर सस्टेन करता है तो अपसाइड का व्यू बनेगा, मार्केट उस लेवल के नीचे रहेगा तो डाउन साइड का व्यू बनेगा। तो कभी भी मार्केट में ये नहीं है कि बुलिश हो जाना है कि नहीं जी एकदम बुलिश है हम बाई कल जाकर हम जो है सी बाई कर लेंगे और हम प्रॉफिट कर लेंगे, तो ऐसा नहीं होता मार्केट में। बिल्कुल हमें न्यूट्रल रहना पड़ता है मार्केट में, जो प्राइस एक्शन बोलता है उस हिसाब से हम लोग ट्रेड करते हैं, लेवल्स आइडेंटिफाई करके पहले से रखना पड़ता है और उस लेवल के अनुसार अगर जो है प्राइस एक्शन बन रहा है तो हम उस हिसाब से अपना ट्रेड जो है एग्जीक्यूट करते हैं। डाउन साइड में क्या ध्यान रखना है, मार्केट अगर इस यहाँ फ्लैट ओपन होता है, ये लेवल ब्रेक होता है forty four thousand seven fifty का लेवल है, वो ब्रेक करता है, ब्रेकडाउन मिलता है यहाँ से, और ब्रेकडाउन के बाद रिटेस्ट मिलता है तो हम लोग फर्स्ट टारगेट होगा forty four thousand, forty four thousand six hundred का जो है फर्स्ट टारगेट होगा, और सेकंड टारगेट हमारा होगा forty four thousand four hundred जो डे लो है twenty five, twenty fifth Jan का, तो यहाँ तक का जो है ट्रेड मिलेगा। और अगर इस, इस, इसका ब्रेकडाउन होता है तो एक अच्छा खासा फिर ट्रेड हमें जो है डाउन साइड में मिल सकता है। देखो जब तक फोर्टी फाइव ट्रेंडिंग मार्केट या फिर ट्रेंड आपको जो है एक बड़ा मूव तब मिलेगा जब या तो मार्केट पैंतालीस हजार ये पैंतालीस हजार एक सौ से ऊपर चला जाए मार्केट, तो एक अच्छा खासा मूव मिल जाएगा आपको। Forty five thousand one hundred के ऊपर मार्केट सस्टेन करता है तो एक अच्छा अपसाइड का मूव मिलेगा आपको, है ना। वैसे ट्रेड तो मिलेगा आपको अपसाइड में, यहाँ तक का ट्रेड मिलेगा। डाउन साइड में अगर ये लेवल ब्रेक होता है, ब्रेकडाउन मिलता है forty four thousand four hundred का, तो एक अच्छा खासा डाउन मूव मिलेगा जो लगभग मान के चलो चार सौ से पाँच सौ पॉइंट का होगा, ठीक है। और नहीं तो छोटे मोटे ट्रेड्स तो आपको मिलते रहेंगे, छोटे मोटे ट्रेड्स मिलेंगे आपको, जिसमें आप जो है एज एस जो पचास साठ पॉइंट सौ पॉइंट तक आप इजीली बुक कर सकते हो। अगर लॉन्ग ट्रेड लेना है, लॉन्ग ट्रेड अगर दो सौ तीन सौ पॉइंट का लेना है आपको ट्रेड, तो इसके लिए आपको वेट करना पड़ेगा forty five thousand one hundred की या मार्केट ऊपर सस्टेन करें या फिर forty four thousand four hundred के नीचे मार्केट सस्टेन करता है, तो एक अच्छा खासा मूव आपको अप साइड में इधर और डाउन साइड में इधर मिले, इसमें मिलेगा, है ना।
मार्केट में हमेशा न्यूट्रल रख के जो है ट्रेड करना है, प्राइस एक्शन का वेट करेंगे, लेवल्स राइट डाउन किया करो आप लोग, लेवल जो है इंपॉर्टेंट लेवल बहुत जरूरी है। लेवल के अनुसार अगर आप लोग जो है वो ट्रेड करोगे हमेशा प्रॉफिट रहेगा। मार्केट में वेट करना है, ट्रेड आइडेंटिफाई करना है और प्रॉपर अगर ट्रेड मिलता है तो ही एंट्री करना है, नहीं तो नहीं करना एंट्री। अब देखो ये एक ट्रेड बन रहा था, ठीक है, ट्रेड यहाँ पे बन रहा था क्योंकि एक ये कंफर्मेशन हमें मिला कि डबल टॉप है, तो यहाँ पे नेकलाइन ब्रेक किया, हम लोग आराम से यहाँ पे ट्रेड ले सकते हैं। और हमारा जो एसएल जो स्टॉप लॉस है वो स्टॉप लॉस भी हमें मिला, इसके जो है लो है, यहाँ पे हम स्टॉप लॉस रख सकते हैं या फिर इसके बॉटम पे हम स्टॉप लॉस रख सकते हैं, है ना। तो एक अच्छा खासा ट्रेड मिला। यहाँ से जब ये ब्रेक हुआ हम इसका एसएल लेके चल सकते हैं, थोड़ा एसएल बड़ा बन रहा है मगर एसएल जो है हम यहाँ तक का ये एसएल रखकर और हम लोग ट्रेड कर सकते थे। डाउन साइड में जब ये लेवल ब्रेक नहीं कर रहा था, ट्रेड अब कहाँ कहाँ बन रहा था वो एक बार देख लेते हैं। ये लेवल ब्रेक नहीं हो रहा था, बार बार मार्केट जो है यहाँ पे जा रहा है वो ब्रेक नहीं कर पा रहा, ऊपर क्लोजिंग नहीं दे पा रहा था यहाँ से। तो यहाँ से क्या है कि एक डाउन साइड का मूव बन रहा था। यहाँ पे जब आया फिर इस लेवल पे 44,875 पे जो है फिर से वो क्या कर रहा है कि सस्टेन कर रहा है मार्केट यहाँ पे, मगर ब्रेकडाउन नहीं दे पा रहा था। लास्ट कैंडल में जब ये कैंडल ब्रेकडाउन दिया, क्लोज किया, वहाँ से मार्केट जो है वो शार्प फॉल किया। फिर उसके बाद साइडवेज साइडवेज रहा मार्केट, साइडवेज साइडवेज, और फिर उसके बाद एक लास्ट मोमेंट पे ट्रेंडिंग हुआ मार्केट, है ना। तो कल के लिए मैंने लेवल्स बता दिए हैं, ध्यान से ट्रेड कीजिएगा और अच्छा ट्रेड कल की डेट में मिलेगा। और एक फरवरी तक जहां तक उम्मीद है एक फरवरी तक मार्केट जो है ट्रेंडिंग ही रहेगा। तो निफ्टी निफ्टी कल का मार्केट कैसा रहेगा, कैसा रिएक्ट करेगा, तो टाइम फ्रेम जो है हमारा वो फाइव मिनट का टाइम फ्रेम है। लेवल्स ऑलरेडी जो है वो मैंने ड्रॉ कर दिए हैं। एवरेज क्लोजिंग की बात करूँ तो एवरेज क्लोजिंग 21,352 की एवरेज क्लोजिंग है। ऑलमोस्ट अगर बात करूँ तो इस इस जोन से एक पॉइंट ऊपर है ना। यहाँ पे मार्केट में मार्केट जो है फ्लैट एक nano zero point five percent zero point का कुछ था पॉइंट निफ्टी में जो ग्रीन में था, और टोटली फ्लैट ओपन होने के बाद मार्केट जो है सस्टेन नहीं कर पाया। ऑलरेडी मैंने आपको बताया है कि सेलिंग जोन क्या है हमारा, ये सेलिंग जोन है। प्रीवियस वीडियो भी उठाकर आप देख लेना। सेलिंग जोन पे जब भी मार्केट जा रहा है वहां से क्या हो रहा है कि वहां से सेलिंग देखने को मिल रहा है। अगर आप बात करते हैं तो देखो आप ये देखो, अब यहाँ पे क्या हुआ मार्केट, <clears throat> ये हमारा पहले क्या था बाइंग जोन। जैसे हम लोग सपोर्ट और resistance, resistance become support, support become resistance जब टूटता है तो इस तरह से हम लोग क्या करते हैं। तो ये हमारा एक बाइंग जोन था, बार बार मार्केट यहाँ पे आ रहा था, आने के बाद जो है वो यहाँ देखो आप ये चीज़ देख लो, है ना, ये देखो आप क्या हो रहा था कि मार्केट क्या हुआ था कि पहले ये था हमारा जो है यहाँ से सेल ऑफ आ रहा था, यहाँ पे जब मार्केट जा रहा था तो ये मार्केट जो है वो एक डिप दे रहा था। फिर उसके बाद क्या हुआ कि ये ब्रेक किया, ब्रेक करने के बाद रिटेस्ट, रिटेस्ट के बाद देखो यहाँ पे एक मार्केट अपसाइड में, फिर यहाँ पे सपोर्ट लिया। अब ये क्या हुआ, ये सेलिंग जोन था हमारा, अब ये क्या हो गया, ये बाइंग जोन हो गया यहाँ पे, है ना। तो ये फिर एक बाउंस यहाँ पे जब भी मार्केट आया यहाँ से क्या हुआ कि लोग खरीदना स्टार्ट किए, फिर मार्केट यहाँ पे डिप लिया, फिर मार्केट में खरीदना स्टार्ट हुआ, फिर एक जो है बाउंस किया मार्केट, फिर उसी बाइंग जोन पे आया, फिर मार्केट में क्या हुआ एक अच्छा बाइंग मिला। फिर देखो आप यही यहीं पे आया, फिर एक अच्छा बाइंग आपको देखने को मिल रहा है, बाइंग अपॉर्चुनिटी है। क्योंकि जब भी इस इस लेवल पे आ रहा है, इस लेवल पे ये जो आ, हमारा जो है बाइंग जोन है, तो यहाँ पे लोग जो है वो खरीदना पसंद कर रहे हैं। जब भी मार्केट यहाँ आ रहा है लोग वेट करते हैं, सेलर जो है एफ I I जो बड़े इंस्टीट्यूशंस हैं वो क्या करते हैं, वेट करते हैं। मार्केट में ऐसे नहीं कि बीच में कहीं भी घुसकर और प्रॉफिट करने के लिए कहीं भी घुसकर ट्रेड लेते नहीं, वो जोन आइडेंटिफाई जोन उनका जो होता है उस जोन से बाइंग और सेलिंग करते हैं। तो ये जोन है, तो इस जोन पर जब भी मार्केट आप, आप देखो कि जब भी मार्केट आ रहा है क्या हो रहा है, यहाँ से बाउंस हो जा रहा है। क्यों बाउंस हो रहा है, यहाँ पे ज्यादातर लोग बाइंग करना पसंद कर रहे हैं। अब क्या हुआ, मार्केट यहाँ से जो है रिवर्स किया और रिवर्स करने के बाद क्या हो रहा है, अभी मार्केट यहाँ से देखो रिवर्स किया और हमारा जो सेल जहाँ बाइंग जोन था ये, इससे ब्रेक ब्रेकडाउन मिला ब्रेकडाउन मिला, gap up gap down open हुआ मार्केट और क्या हुआ कि गैप डाउन ओपन होने के बाद जो है मार्केट यहाँ पे आया, फिर सेलिंग। देखो अब ये क्या है, बाइंग जोन था, अब सेलिंग जोन बन गया अब यहाँ पे सेलिंग, फिर मार्केट गैप अप ओपन हुआ, साइडवेज रहा, सपोर्ट लिया यहाँ पे, अगले दिन गैप अप ओपन हो गया मार्केट, है ना। मगर वो गैप अप होने के बाद क्या हुआ, डाउन साइड में देखो ब्रेक किया और ब्रेक करने के बाद अब देखो कि कितने बार यहाँ पे अब ये बार बार रेजिस्टेंस लेगा सेम लेवल से सब जो है सेलिंग जोन से। अब ये यहाँ पे जब ब्रेक हुआ, ये ब्रेक होने के बाद ये एक डिप लिया मार्केट जो है, फिर एक यहाँ पे फिर से एक बार रेजिस्टेंस लिया है, फिर से यहाँ पे सेल ऑफ देखने को मिला है। तो जब भी मार्केट यहाँ पे आएगा, कोई ऐसा पैटर्न्स बनाएगा यहाँ पे आपका, तो आप आइडेंटिफाई करके आराम से बिंदास होकर यहाँ से सेलिंग कर सकते हो। अब क्या करना है कि जब भी मान के चलो मार्केट यहाँ से अभी मार्केट यहाँ पे, तो यहाँ पे आएगा तो जो सेलर है वो एक्टिवेट होंगे, उसको मार्केट को डीप देने की कोशिश करेंगे, नीचे ले जाने की कोशिश करेंगे ताकि उनका एसएल हिट ना हो, वो प्रॉफिट में ही रहे। तो यहाँ पे मार्केट जब भी आएगा वो सेलिंग करना पसंद करेंगे। तो हमारा ये क्या है, सेलिंग जोन है। जब तक इसे तोड़े नहीं, जब तक ये तोड़ के सस्टेन करके रिटेस्ट नहीं करेगा तब तक जो है अपसाइड का व्यू यहाँ से हम नहीं ला सकते हैं। क्यों नहीं ला सकते हैं? क्योंकि ये एक सेलिंग जोन है जहाँ पे सेलर्स एक्टिवेट हो जा रहे हैं। अब मार्केट में क्या देखना है हमें, हमने तो आपको क्या बताया अभी बाइंग जोन और सेलिंग जोन के हिसाब से मैंने बता दिया। ये ड्रॉ करना कब कैसे ड्रॉ करना है, ये इस पे वीडियो लाऊंगा जल्दी ही मैं, कैसे ड्रॉ करते हैं हम लोग बाइंग जोन और सेलिंग जोन, है ना। अब पच्चीस तारीख का जो है ट्वेंटी फिफ्थ जैन को मार्केट कैसा था उस पर हम लोग करते हैं। यहाँ से मार्केट क्या किया कि एक लेवल था हमारा ट्वेंटी वन थाउजेंड फोर हंड्रेड का लेवल था, इंपॉर्टेंट लेवल, और ये लेवल क्या हुआ, वो ब्रेकडाउन मिला हमें इस लेवल का, इस लेवल का ब्रेकडाउन मिला और बाकायदा रिटेस्ट भी मिला हमें, ब्रेकडाउन रिटेस्ट और उसके बाद एक डिप, है ना, ये डिप मिला हमें, यहाँ तक का डिप मिला है। फिर मार्केट यहाँ से बाउंस किया साइडवेज साइडवेज साइडवेज, और उसके बाद मार्केट जो है तीन बजे ये ट्रेंडिंग हुआ है। ऑलमोस्ट जो है अच्छे खासे लोग जो है जीरो जीरो का जो ट्रेड करते हैं वो अच्छा खासा यहाँ पे प्रॉफिट बनाए होंगे अगर उनका ट्रेडिंग जो है ट्रेड सही एग्जीक्यूट हुआ होगा। तो अगर उनका एनालिसिस सही होगा कि मार्केट में जो है यहाँ से बाउंस मिल सकता है, या फिर यहाँ पे क्या है कि इसका स्विंग जो ये स्विंग है इससे ऊपर गया मार्केट क्लोज किया तो आराम से एक यहाँ पे एंट्री बनता है। और ये जो भी स्कैल्पिंग वाले हैं या फिर अच्छा खासा पॉइंट दिया दे, देकर गया है मार्केट यहाँ पे। अगर ऑलमोस्ट बात करूँ इस कैंडल से भी लेकर चलते हैं तो अराउंड एट्टी फाइव पॉइंट्स, तो यहाँ तक जो है अच्छा प्रॉफिट गेन किए होंगे लोग जो भी ट्रेडर्स यहाँ पर ट्रेड किए होंगे। तो स्विंग का भी यहाँ पे देखो एक स्विंग इसका हाई ब्रेक किया, मार्केट जो है वो अपसाइड में चला गया। अब उसके लिए क्या आइडेंटिफाई करना है कि भाई ट्रेंड कैसे चेंज हो रहा है, तो मैंने आपको बताया ट्रेंड लाइन ड्रॉ कर लो। ट्रेंड लाइन देखो इस तरह से ट्रेंड लाइन डालना है, ये ट्रेंड लाइन हो गया आपका। अब देख लो ट्रेंड लाइन से क्या पता चला कि ट्रेंड चेंज हो रहा है यहाँ पे, है ना। फर्स्ट क्या है कि मार्केट ने यहाँ पे जो है ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फोर पे आ रखा है, तो और इसको नीचे लेना है ये, है ना, और थोड़ा सा इसे ऊपर कर देना है एकदम एग्जैक्ट जो है। हम लोग अब देखो ट्रेंड लाइन को, यहाँ मार्केट एक बार रेजिस्टेंस लिया, दूसरे बार रेजिस्टेंस लिया, तीसरे बार, चौथे बार, पांचवें बार, छठे बार रेजिस्टेंस लिया, उसके बाद हमें एक ब्रेकआउट मिला। ब्रेकआउट मिलने के बाद जो है ये क्लोज भी हुआ, क्लोज होने के बाद एक ट्रेड बनता है और ये मार्केट जो है same twenty one thousand four hundred level से रेजिस्टेंस लेके क्लोज हो गया मार्केट, है ना। तो ट्रेंड लाइन ड्रॉ करना बहुत जरूरी है आप लोग को। ट्रेंड लाइन जितना ज्यादा ड्रॉ करेंगे, जहां पे भी मिलता है लगता है कि ट्रेंड जो है सेम ट्रेंड में चल रहा है मार्केट। देखो इस ट्रेंड लाइन से क्या है, ये नीचे ही था, फिर एक बार ऊपर गया, जाने की कोशिश किया मगर नहीं जा पाया, फिर नीचे आया, फिर नीचे आया, फिर नीचे आया, फिर ऊपर चला गया। तो ये यहाँ पे ट्रेंड चेंज हुआ। तो ये हमें कैसे पता चला, जब तक हम ट्रेंड लाइन नहीं डालेंगे कैसे पता करेंगे भाई ट्रेंड चेंज हो रहा है। मार्केट कभी भी जो है वो जब ट्रेंड लाइन चेंज, ट्रेंड जब चेंज होगा तो आपको ऑटोमेटिकली नहीं पता चलेगा कि भाई ट्रेंड चेंज हो रहा है। तो उसके लिए क्या है, ट्रेंड लाइन से है और भी इंडिकेटर है जहां से आपको पता चलेगा कि भाई आपका जो है वो ट्रेंड चेंज हो रहा है। यहाँ से डाउन ट्रेंड था मार्केट में, ये गया टेस्ट किया इसे, मगर यहाँ से फिर एक जो है वो मिला और ये फिर साइडवेज होकर देख लो यहाँ ब्रेकआउट मिला। तो हमेशा ट्रेंड लाइन ड्रॉ करो जिससे आपको क्या है कि ट्रेंड्स का पता चलेगा, ठीक है। अब कल के लिए क्या ध्यान रखना है वो हम लोग डिस्कस कर लेते हैं, है ना। तो हाँ, कल का इंपॉर्टेंस जो लेवल रहेगा वो इंपॉर्टेंस लेवल रहेगा आपका, ये आपका इंपॉर्टेंस लेवल है twenty one thousand two seventy का जो लेवल है वो इंपॉर्टेंस टू सेवेंटी करके इसे टू फिफ्टी कर लो आप, है ना, टू फिफ्टी तक कर लो इसको, यहाँ तक स्लाइड कर लेते हैं, टू फिफ्टी का लेवल कर लो, है ना। तो इसमें क्या होगा कि मार्केट मान के चलो यहाँ पे क्लोज हुआ है, इसी रेंज में कहीं भी ओपन हो जाता है, है? इस रेंज में कहीं भी ओपन होता है तो हम लोग जो है थोड़ा सा अवॉइड कर लेंगे, क्योंकि मार्केट मान के चलो बीच में ओपन हो जाता है यहाँ पे, तो क्या ट्रेड मिलेगा बीस पॉइंट और बीस पॉइंट, तो हम लोग वेट करेंगे कहाँ के लिए, twenty one thousand four hundred का ब्रेकआउट मिलने पे जो पहला ट्रेड हमारा पहला टारगेट होगा ट्वेंटी वन थाउजेंड फाइव हंड्रेड। यहाँ पर थोड़ा सा मुश्किल रहेगा मार्केट को, अगर गैप अप ही ओपन हो जाता है उस सिनेरियो में अभी बात करेंगे कुछ देर में, तो पहले यहाँ तक जो है पहला टारगेट रहेगा। और अगर कल एक मार्केट में थोड़ा पॉजिटिव न्यूज़ है तो मे बी मार्केट जो है वो कल ये लेवल ब्रेक कर सकता है, जो ये सेलिंग जोन है अपना ये ब्रेक कर सकता है। तो हम लोग क्या है कि अगर ये ब्रेक करता है फर्स्ट टारगेट, तो ये हो गया हमारा twenty one thousand, first target हमारा twenty one thousand five hundred, almost hundred points का जो है ये, ये जो है अगर ये ब्रेक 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 ब्रेकआउट मिलता है तो हमें यहाँ तक का जो है मार्केट देखने को मिलेगा फर्स्ट टारगेट में। और सेकंड टारगेट जो होगा हमारा ये होगा twenty one thousand five hundred sixty, ये यहाँ तक जो है अगर ब्रेक जो है अगर कल जो पॉजिटिव न्यूज है उस अनुसार अगर मार्केट थोड़ा रिएक्ट करता है तो यहाँ तक का जो है कल को लेवल देखने को मिल सकता है। डाउन साइड में बात करें तो डाउन साइड में हम लोग जो है वेट करेंगे twenty one thousand three hundred fifty का, ये लेवल ब्रेकडाउन मिलता है हमें तो फर्स्ट टारगेट होगा twenty one thousand two fifty, almost hundred point का ये रहेगा आपका। और सेकंड टारगेट आपका होगा twenty one thousand two hundred, third target होगा twenty one thousand one hundred fifty, ठीक है। ये डाउन साइड का होगा। सिनेरियो क्या है हमारा, सिनेरियो है ये फ्लैट ओपनिंग में मान के चलो गैप अप ओपन होता है इस लेवल के 400 के ऊपर होता है तो क्या करना है हमें, हमें क्या करना है, वेट करना है कि क्या मार्केट सस्टेन कर रहा है, कोई ऐसा चार्ट पैटर्न बना रहा है जिससे आइडेंटिफाई हो रहा है कि मार्केट जो है वो अपसाइड में निकल सकता है, तो हम लोग ट्रेड अपसाइड का लेंगे। और पहला टारगेट twenty one thousand five hundred, तो दूसरा टारगेट होगा हमारा twenty one thousand five hundred sixty. और नीचे डाउन साइड में क्या है, गैप डाउन ओपन होता है मार्केट, गैप डाउन होने ओपन होने के बाद इसमें है यहाँ पे ओपन होता है तो हमें प्राइस एक्शन के लिए वेट करना है कि क्या प्राइस एक्शन बन रहा है, कुछ चार्ट पैटर्न्स का वेट करना है। रिवर्सल साइन मिलता है या अपसाइड में निकलता है तो अपसाइड का ट्रेड लेंगे यहाँ से यहाँ तक का, और अगर डाउन साइड में निकलता है तो एक अच्छा खासा ट्रेड हमें जो है वो मिलेगा। अगर डाउन साइड में ज़्यादा गैप डाउन नहीं ओपन हुआ तो हम लोग जो है प्राइस एक्शन के लिए वेट करेंगे। प्राइस एक्शन जो है अगर कोई चार्ट पैटर्न्स वगैरह आइडेंटिफाई होता है, कंफर्मेशन मिलता है कि जो है मार्केट जो है यहाँ से सस्टेन नहीं कर पा रहा है, नीचे ऊपर नहीं जा पा रहा है, नीचे जाएगा तो हम लोग जो है यहाँ पे पुट के लिए एंट्री बनाएंगे। और ये पहला टारगेट होगा twenty one thousand two hundred fifty और सेकंड टारगेट होगा हमारा twenty one thousand two hundred, third target twenty one thousand fifty. तो ये इंपॉर्टेंट जो है वो लेवल्स ऑलरेडी मैंने ड्रॉ कर दिए, ये राइट डाउन कर लेना, लिख लेना, जिससे आपको ट्रेड करने में बहुत बेनिफिट मिलेगा। लेवल्स आप वीडियो को प्रीवियस वीडियो में भी जाकर देख सकते हो कि मेरे जो लेवल्स है वो कैसे वर्क कर रहे हैं और सेलिंग जोन और बाइंग जोन जो मैं बना कर दे रहा हूँ वो भी कैसे वर्क कर रहे हैं। तो वीडियोस को आप प्रीवियस वीडियो को देखा करो और वीडियो का स्किप मत किया करो, बहुत मेहनत लगता है वीडियो बनाने में और आप लोग के फायदे के लिए ही मैं वीडियो जो है वो बनाता हूँ, जिससे आप लोग को लेवल निकालना, देखो मार्केट में पैसा बनाना बहुत ईजी है, मगर कहीं उससे ज़्यादा ईजी है आपको पैसा गंवाना, क्योंकि अगर आपके पास नॉलेज नहीं होगा, आप एक दिन पैसा बना लोगे एक लाख रुपया, है ना, क्या आप इस एक लाख को बचा पाओगे? डिपेंड करता है आपके इसको बचाने पर। तो मार्केट में हमेशा जो है हमें क्या वेट करना होता है, वेट करना होता है एक सही ट्रेड का और उससे ज़्यादा हमें सही लर्निंग। तो हमेशा आप सीखा करो, सीखने के बाद जो है वो ट्रेड आइडेंटिफाई करके आप ट्रेड कर सकते हो। वीडियो अच्छा लगता है तो लाइक करना, कोई डाउट कोई क्वेश्चन हो तो कमेंट करना, या टेलीग्राम का ये जो लिंक है, ये टेलीग्राम से आप जुड़ कर जो है फ्री टेलीग्राम है, इस पर आपको एजुकेशनल पर्पज से सारी चीज़ें दी जाती हैं, ठीक है। और यहाँ पे सेट एजुकेशनल लेवल दिए जाते हैं, तो यहाँ पे आप ज्वाइन होकर आप इजीली वहाँ से कर सकते हो, ठीक। और यहाँ पे भी क्वेश्चन पुटअप कर सकते हो, चाहे व्हाट्सएप पे भी आप पुटअप कर सकते हो, मेरा नंबर दिया हुआ है इसमें, तो वहाँ से आप कर सकते हो, है ना।